न संघर्ष न तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में, न संघर्ष न तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान भी रुक जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। मंजिलों ने हौसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं, मंजिलों ने हौसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं, हौसलों ने मंजिलों की आंखों में आंखें डालकर बोला चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त वनरक्षक Rajendra SANODIYA। देखिए दोस्तों, आज से हम पढ़ेंगे सामान्य विज्ञान, ठीक है। और आज से दोस्तों ये सामान्य विज्ञान की क्लास आपके लिए डेली आएगी, ठीक है। इसमें दोस्तों डेली मैं आपके लिए 20 एमसीक्यू प्रश्न लाऊंगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लाऊंगा। और दोस्तों इन 20 प्रश्नों की सहायता से हम पूरे एक टॉपिक को कवर करेंगे, ठीक है। 20 प्रश्न करेंगे और एक टॉपिक को पूरा उसमें कवर कर लेंगे, ठीक है। दोस्तों मैं आपको हर क्वेश्चन के बाद उसकी पूरी डिटेल जानकारी समझाऊंगा, ठीक है। और यदि दोस्तों आप MP forestguard की तैयारी कर रहे हैं या Mp patwari की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों एग्जाम के लिए दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है या ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों सामान्य विज्ञान क्लास की आज से। और आज का पहला टॉपिक लिया हूं दोस्तों मैंने ध्वनि, जिसे हम कहते हैं साउंड। क्या? ध्वनि या साउंड। तो चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, ध्वनि तरंगें होती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, ठीक है। कई बार कईयों एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। ध्वनि तरंगें होती हैं, ऑप्शन है अनुप्रस्थ तरंगें, अनुदैर्ध्य तरंगें, प्रकाशीय तरंगें या विद्युत चुम्बकीय तरंगें। तो इन ऑप्शनों में से दोस्तों आपको आंसर चुनना है। देखिए दोस्तों ध्वनि तरंग क्या होती है, ठीक है, अनुप्रस्थ होती है कि अनुदैर्ध्य होती है कि प्रकाशीय होती है या विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती है। तो इन सब चीजों से पहले हमको दोस्तों थोड़ी सी एक्स्ट्रा जानकारी जानना जरूरी है। देखिए दोस्तों तरंग, तरंग को अंग्रेजी में कहते हैं वेव, ठीक है। आपको दोस्तों मैंने बता चुका हूं कि आपको थोड़ा थोड़ा इंग्लिश वर्ड भी याद होना चाहिए, ठीक है। तरंग को क्या कहते हैं, वेव कहते हैं। और तरंग दो प्रकार की होती है, ठीक है। एक होती है दोस्तों यांत्रिक, ठीक है, कौन सी होती है, एक होती है यांत्रिक और एक होती है दोस्तों अयांत्रिक। कौन सी? अयांत्रिक, ठीक है। यदि आपको लिखा हुआ समझ में नहीं आएगा तो मैं बोलता क्लियर हूं, ठीक है। यांत्रिक को अंग्रेजी में कहते हैं मैकेनिकल और अयांत्रिक हो जाएगी नॉन मैकेनिकल। क्या? यांत्रिक हो जाएगी मैकेनिकल और अयांत्रिक हो जाएगी नॉन मैकेनिकल। देखिए दोस्तों तरंग कितने प्रकार की होती हैं? दो, यांत्रिक और अयांत्रिक। यांत्रिक तरंग जो होती है दोस्तों उसमें माध्यम की जरूरत होती है, ठीक है। किसकी जरूरत होती है? माध्यम की जरूरत होती है, एक मीडियम की जरूरत होती है। लेकिन अयांत्रिक जो तरंग होती है दोस्तों उसमें माध्यम की जरूरत नहीं होती, ठीक है। तो जो यांत्रिक तरंग होती है दोस्तों, ठीक है, जिसमें माध्यम की जरूरत होती है, वो दो प्रकार की होती है। एक होती है आपकी अनुप्रस्थ तरंग, ठीक है, अनुप्रस्थ होती है, और एक होती है दोस्तों आपकी अनुदैर्ध्य तरंग। कौन सी होती है? अनुदैर्ध्य तरंग, ठीक है। ये दो प्रकार की यांत्रिक तरंगें होती हैं। और यांत्रिक तरंग मैंने पहले ही बताती हुआ हूं कि इसमें माध्यम की जरूरत होती है, मीडियम की जरूरत होती है।
अब देखिए अनुप्रस्थ तरंगें कौन सी होती है दोस्तों, जिसमें माध्यम के कण लंबवत होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। क्या होते हैं? परपेंडिकुलर होते हैं माध्यम के कण। और अनुदैर्ध्य तरंग में जो माध्यम के कण होते हैं दोस्तों वो पैरेलल होते हैं या समानांतर होते हैं, समानांतर होते हैं या पैरेलल होते हैं किसमें? अनुदैर्ध्य में। और अनुप्रस्थ में कैसे होते हैं? आपके परपेंडिकुलर या लंबवत होते हैं, ठीक। तो याद रखना दोस्तों जो ध्वनि है हमारा, साउंड जो है दोस्तों, ये कैसी तरंग है? अनुदैर्ध्य तरंग है। कैसी तरंग है? अनुदैर्ध्य तरंग है। देखिए दोस्तों अगर आप एग्जाम हॉल में थोड़ा सा भी कंफ्यूज हो जाओ कि अनुप्रस्थ है कि अनुदैर्ध्य है, ठीक है, यदि आपको कॉन्सेप्ट से समझ में नहीं आया तो याद रखना ध्वनि में आधा धा आता है। क्या आता है? आधा धा आता है स्टार्ट में, और अनुदैर्ध्य में भी धा आता है, आधा धा, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट से भी आपको इसको याद रख सकते हो। तो ध्वनि कौन सी तरंग है? अनुदैर्ध्य तरंग है, ठीक है। और ध्वनि दोस्तों ठोस, ठीक है, द्रव, ठीक है, और गैस, ठीक, सॉलिड, लिक्विड और आपका गैस, तीनों माध्यम में क्या होती है? गमन कर सकती है। लेकिन दोस्तों निर्वात में, वैक्यूम में ये गमन नहीं कर सकती, निर्वात में ये गमन नहीं कर सकती, ठीक है। अगर दोस्तों निर्वात में जाकर मैं अगर बोलूंगा तो मेरी आवाज कोई नहीं सुन सकेगा, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों क्या होती है ध्वनि? ध्वनि होती है आपकी अनुदैर्ध्य तरंग। मैं समझता हूं दोस्तों पहला क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। हर्ट्ज किसका मात्रक है? देखिए थोड़ा मिस्टेक है, हर्ट्ज में ऐसा टा आता है, टा के नीचे ऐसा हलंत लगता है, ठीक है। हर्ट्ज किसका मात्रक है? तो देखिए दोस्तों ऑप्शन है तरंग दैर्ध्य का, आवृत्ति का, आवर्तकाल का और इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हर्ट्ज किसका मात्रक होता है, मैं आपको पहले ये बता देता हूं। हर्ट्ज जो जो होता है वो आवृत्ति का मात्रक होता है। किसका मात्रक होता है? आवृत्ति का। और आवृत्ति को इंग्लिश में कहते हैं दोस्तों फ्रिक्वेंसी। क्या कहते हैं? आवृत्ति को इंग्लिश में कहते हैं फ्रिक्वेंसी। क्या कहते हैं? फ्रिक्वेंसी कहते हैं, ठीक है। तो हर्ट्ज किसका मात्रक है? हर्ट्ज आपका आवृत्ति या फ्रिक्वेंसी का ऐसा ही मात्रक है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इसमें और ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे तरंग दैर्ध्य लिखा हुआ है, तो तरंग दैर्ध्य का मात्रक होता है दोस्तों मीटर। क्या होता है? तरंग दैर्ध्य का मात्रक होता है एसआई मात्रक मीटर। आवृत्ति का मैंने बता दिया हर्ट्ज, और आपका बचा आवर्तकाल, ठीक है। आवर्तकाल का होता है दोस्तों सेकंड। क्या होता है? टाइम होता है ये इस प्रकार से, इसलिए इसका मात्रक हो जाएगा सेकंड। देखिए दोस्तों अब इन फैक्टरों को समझना बहुत जरूरी है कि ये तरंग दैर्ध्य क्या होती है, ठीक है, आवृत्ति क्या होती है, आवर्तकाल क्या होता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा दोस्तों तरंग दैर्ध्य क्या होता है, ठीक है। देखिए दोस्तों तरंग दैर्ध्य जो होती है, आपने ये वेव देखा होगा दोस्तों, ये डायग्राम बचपन से पढ़ते आ रहे होगे, ठीक है। तो ये जो वेव जाती है दोस्तों, साइन वेव भी होती है, कोसाइन वेव भी होती है, कई प्रकार की वेव होती है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों जो शीर्ष पॉइंट होते हैं दो रेगुलर में, तो इनके बीच में जो डिस्टेंस होती है दोस्तों, इसको क्या कहते हैं? तरंग दैर्ध्य कहते हैं, और इसको लैम्डा से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करते हैं? लैम्डा, ठीक है। लैम्डा को ऐसा लिखते हैं, लैम्डा से व्यक्त करते हैं तरंग दैर्ध्य को, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं कि आपका जो आवर्तकाल होता है, टाइम पीरियड होता है दोस्तों, कि, कितना होता है?
तो एक वेव यहाँ से गुजरी, ठीक है, और यहाँ गई, और यहाँ से यहाँ तक आने में जो समय लगता है, एक निश्चित बिंदु से गुजरने में जो समय लगता है दोस्तों, उसको क्या कहते हैं, आवर्तकाल कहते हैं, टाइम पीरियड कहते हैं, ठीक है। आप ये एग्जाम में नहीं आएगा परिभाषा परिभाषा, लेकिन आपको समझना जरूरी है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, आवर्तकाल कहते हैं, और इसका मात्रक सेकंड होता है। अब ये फ्रिक्वेंसी क्या होती है, फ्रिक्वेंसी जो होती है दोस्तों आवृत्ति होती है, मतलब एक सेकंड में कितने बार गुजरी। अगर मैं कहूँ कि एक सेकंड में मैंने एक ढोल को, मान के चलो एक सेकंड नहीं, एक मिनट में मान के चलिए मैंने एक ढोल को 10 बार पीटा तो उसकी आवृत्ति 10 हो जाएगी, अगर 20 बार पीटा तो उसकी आवृत्ति 20 बार हो जाएगी। तो यहाँ दोस्तों एकांक समय में क्या होता है, इसकी काउंटिंग की जाती है किसकी, आवृत्ति की। मतलब एकांक समय में दोस्तों दोलन कितने हुए, ठीक है, उनकी संख्या को हम क्या कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं, फ्रिक्वेंसी कहते हैं। ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं मात्रक से, इसके न्यूमेरिकल से, ठीक है, उनको हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आवर्तकाल टी तथा आवृत्ति एन के बीच क्या संबंध होता है, ठीक है। आवृत्ति को एन से भी डिनोट करते हैं दोस्तों, और एक और होता है न्यू, क्या होता है, न्यू, न्यू से भी डिनोट करते हैं, दोनों चीज से डिनोट करते हैं। तो इनके बीच में क्या संबंध होता है, देखिए दोस्तों एक लाइन याद रखना, आवृत्ति और आवर्तकाल दोनों का गुणनफल एक होता है, बाकी आपको कुछ याद नहीं रखना है। T into N equals to one, क्या T into N equals to one, आवृत्ति और आवर्तकाल का गुणा कितना होता है, एक होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगर वो अभी कभी पूछ ले कि टी बराबर वन बाय एन या पूछ ले कि एन बराबर वन बाय टी, ठीक है, तो पक्षांतर करके भी उसका आंसर आप निकाल सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस आवृत्ति की तरंग मनुष्य सुन सकता है? बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन, कई एग्जाम में कई बार पूछा गया है, ठीक है। आप देख लेना रेलवे, एसएससी, ठीक है, हर एग्जाम में दोस्तों ये मनुष्य वाला जो तरंग होता है ना, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे पहले आपको मैं ये बताना चाहता हूं दोस्तों, आवृत्ति के आधार पर, फ्रिक्वेंसी के आधार पर तरंगों को तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन सी दोस्तों? मैं सिर्फ आवृत्ति लिख देता हूं, यहां लिखा लिखाया है जीरो से बीस हर्ट्ज हो गया एक, ठीक है। दूसरा हो जाएगा दोस्तों बीस से बीस हजार हर्ट्ज, ठीक है, और तीसरा हो जाएगा बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर, ठीक है। एक हो जाता है जीरो से बीस हर्ट्ज तक, एक होता है बीस से बीस हजार हर्ट्ज तक, और तीसरा होता है बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर। ये तीन तरंगों में विभाजित किया जाता है आवृत्ति के आधार पर। अब देखिए जो जीरो से बीस हर्ट्ज वाली जो आवृत्ति होती है दोस्तों, इसको कहते हैं इंफ्रासोनिक या हिंदी में अवश्रव्य तरंग कहते हैं। क्या कहते हैं? इंफ्रासोनिक या अवश्रव्य तरंग कहते हैं। और इसको सुन सकता है सिर्फ गेंडा। क्या सुन सकता है? सिर्फ गेंडा सुन सकता है, मनुष्य भी नहीं सुन सकता। वहीं हम बात करें दोस्तों मनुष्य, जो क्वेश्चन में पूछा है, तो मनुष्य सुन सकता है 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज तक की आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकता है। इसे हिंदी में कहते हैं श्रव्य तरंग या ऑडिबल, ठीक है, ऑडियोबल, ठीक है, ऑडिबल तरंग भी कहते हैं, ऑडिबल वेव भी कहते हैं या श्रव्य तरंगें भी कहते हैं। और तीसरी जो होती है दोस्तों वो होती है आपकी पराश्रव्य तरंगें। कौन सी होती है? पराश्रव्य तरंगें, जो 20,000 हर्ट्ज से ऊपर होती हैं, इनको कहते हैं अल्ट्रासोनिक वेव। क्या कहते हैं? अल्ट्रासोनिक वेव कहते हैं। और इनको सुन सकता है सिर्फ कुत्ता, बिल्ली जैसे जानवर या चमगादड़, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और इसका राइट आंसर है 20 से 20,000 हर्ट्ज तक की आवृत्ति को कौन सुन सकता है? मनुष्य सुन सकता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, ध्वनि की तीव्रता का मात्रक है। तो याद रखना दोस्तों, ध्वनि की तीव्रता का मात्रक होता है डेसिबल। क्या होता है? ध्वनि की तीव्रता का मात्रक डेसिबल। इंपॉर्टेंट चीज है, याद कर लेना, रट लेना, जो भी करना है, ठीक। ध्वनि की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? डेसिबल होता है। डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों। डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? ध्वनि से संबंधित है, साउंड से संबंधित है। देखिए दोस्तों, स्रोत मतलब जहां से ध्वनि निकलती है, ठीक है, और श्रोता मतलब जहां तक ध्वनि पहुंचती है, स्रोत और श्रोता, ये हो गया आपका स्रोत और ये हो गया आपका श्रोता। स्रोत और श्रोता के बीच में दोस्तों जो आपेक्षिक गति होती है, ठीक है, और वो बदलती हुई प्रतीत होती है, तो उसको क्या कहते हैं? डॉपलर प्रभाव कहते हैं। यदि दोस्तों मैं डॉपलर प्रभाव को समझाऊंगा यहाँ तो आपको बहुत लंबा समय लग जाएगा, इसलिए जो मेन फैक्ट है उसको याद रखो। सीधा सीधा डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित पूछा जाएगा तो आप ध्वनि से संबंधित है, इतना याद जरूर रखना। माध्यम का ताप बढ़ाने पर ध्वनि की चाल में क्या परिवर्तन आता है? तो याद रखना दोस्तों, माध्यम का ताप बढ़ाने पर ध्वनि की चाल बढ़ेगी। क्या होगी? बढ़ेगी। और दाब बढ़ाने पर घटेगी। क्या क्या होगा? तो दाब मतलब प्रेशर बढ़ाने पर दोस्तों कोई परिवर्तन नहीं होता। टेम्परेचर बढ़ाने पर ध्वनि की चाल बढ़ती है, लेकिन प्रेशर बढ़ाने पर दोस्तों उसमें नो चेंजेस, कोई परिवर्तन नहीं आता। और एक चीज याद रखना दोस्तों, ध्वनि जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसकी आवृत्ति मतलब फ्रिक्वेंसी में कोई परिवर्तन नहीं होता भाई, लेकिन तरंग दैर्घ्य लैम्डा जो होता है वो बदल जाता है। ध्वनि जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो आवृत्ति में कोई परिवर्तन नहीं होता, लेकिन तरंग दैर्घ्य जो है दोस्तों वो बदलता है। क्वेश्चन आएगा कि ध्वनि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो किसमें परिवर्तन नहीं होता, ऑप्शन लिखा रहेगा तो आवृत्ति याद रखना। और बदलेगा उसमें बदलाव आ जाता है तो तरंग दैर्घ्य बदल जाती है, ठीक है, लैम्डा बदल जाता है। ये सब फैक्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना भाई, मेरा काम है पढ़ाने का, मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक। चलिए, चाहे तो आप शॉर्ट नोट्स बनाते जाओ, है ना। एक कंपन कण का आवर्तकाल 0.02 सेकंड है, उसकी आवृत्ति होगी। ये न्यूमेरिकल है और ये बिल्कुल गलत फहमी मत रहना कि न्यूमेरिकल नहीं आते, छोटे छोटे न्यूमेरिकल आते हैं और छोटे छोटे न्यूमेरिकल आपको नंबर देके जाते हैं और यही क्वेश्चन आपको सिलेक्शन दिलवाते हैं, ठीक है। एक कंपन कण का आवर्तकाल कितना है?
जीरो पॉइंट जीरो दो सेकेंड है, ठीक है, तो उसकी आवृत्ति क्या होगी? देखिए दोस्तों हमने अभी संबंध पढ़े थे, क्या होता है संबंध, आवृत्ति और आवर्तकाल का संबंध क्या होता है ये हमने पढ़े थे। तो याद रखना आवृत्ति और आवर्तकाल का संबंध जो होता है दोस्तों वो होता है आपका टी बराबर होता है वन बाय एन, ठीक है, टी बराबर वन बाय एन होता है। इसको दोस्तों किससे डिनोट करते हैं और इसको डिनोट करते हैं एन को अपन म्यू से भी डिनोट कर सकते हैं, किससे, म्यू से, ठीक है, आवृत्ति जो होती है। तो आप सीधा रखो आवृत्ति और आवर्तकाल का गुणा कितना होता है, एक होता है, ठीक है, ये बात याद होना चाहिए। तो यहाँ पूछा गया आवृत्ति पूछा है, तो आवृत्ति आपको याद करना है एन या न्यू जो भी लो ना आप एन ले लो, एन बराबर वन अपन टी हो जाएगा, तो वन अपन टी कितना है जीरो पॉइंट जीरो दो सेकेंड है, तो उसको रख दो पॉइंट जीरो दो सेकेंड, ठीक है, तो ये नीचे हो जाएगा दो बटे सौ हो जाएगा, ये दशमलव हट जाएगा, तो ये सौ ऊपर चल जाएगा, सौ बटे दो पचास आंसर आ जाएगा, तो मतलब पचास प्रति सेकंड इसका आवृत्ति हो जाएगी, ठीक है। गणित समझ में आई कि नहीं, मैं एक बार और समझाता हूँ, ठीक है। देखिए मैंने बताया था आवृत्ति और आवर्तकाल का गुणा कितना होता है, एक होता है, ठीक है। आवृत्ति पूछा है मतलब एन या न्यू से डिनोट करते हैं इसको, एन बराबर वन अपन टी होता है और वन बट्टे टी का मान कितना दिया हुआ है zero point zero two, point zero two दिया हुआ है, ठीक है। ये पॉइंट जीरो टू का दशमलव हटाएंगे तो नीचे कितना जाएगा, सौ जाएगा, ये सौ चल जाएगा ऊपर, तो सौ बटे दो कितना हो जाएगा, पचास, पचास प्रति सेकंड उसका आवृत्ति हो जाएगी। बहुत सिंपल न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोनार में प्रयुक्त होती है पराश्रव्य तरंगें, अपश्रव्य तरंगें या रेडियो तरंगें या श्रव्य तरंगें। देखिए मैंने पराश्रव्य, अपश्रव्य और श्रव्य ये तीनों तरंगें बता दिया, लेकिन सोनार में कौन सी तरंगें प्रयुक्त होती हैं इसका याद रखना, इसमें प्रयुक्त होती हैं दोस्तों आपकी पराश्रव्य तरंगें। कौन सी दोस्तों, पराश्रव्य, बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर की जो तरंगें होती हैं उन्हें पराश्रव्य तरंगें कहते हैं, जिन्हें कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ जैसे जानवर सुन सकते हैं। तो सोनार में क्या होता है दोस्तों, ये सोनार कहाँ लगा होता है, मान के चलिए ये पानी का जहाज है, क्या है, पानी का जहाज है और नीचे पानी भरा हुआ है। तो मान के चलो पानी के नीचे यहाँ पत्थर है कि क्या चीज़ है भैया, कोई खनिज है, कुछ भी चीज़ हो, तो उसका पता लगाने के लिए ये सोनार यहाँ लगा होता है और इससे पराश्रव्य तरंगें निकलती हैं और ये तरंगें परावर्तित होकर जाती हैं और वहाँ उसकी इमेज बन जाती है और हम देख लेते हैं कि यहाँ पत्थर है कि कोई हीरा मोती है, ठीक, समझ गए क्या। नीचे मतलब पानी के नीचे किसी भी चीज की आकृति या पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है। सौ बातों की एक बात, और पराश्रव्य तरंगें उसमें इस्तेमाल होती हैं, ठीक है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई हम लोग। चलिए दोस्तों सोनार मैंने बता दिया। अच्छा सोनार का फुल फॉर्म बताना भूल गया मैं, है ना, चलो बता देता हूँ। सोनार जो होता है दोस्तों क्या होता है, सोनार का फुल फॉर्म होता है, सो, सोनार कैसे लिखते हैं, S O N A R, ठीक है, तो उसको लिखते हैं दोस्तों साउंड, ठीक है, एस ओ से हो जाएगा साउंड, एन से हो जाएगा नेविगेशन, क्या हो जाएगा नेविगेशन, ठीक है, ए से हो जाएगा एंड और आर से हो जाएगा आपका रेंजिंग। क्या हो जाएगा? Ranging. Sound navigation and ranging, ये सोनार का फुल फॉर्म है, पूछा जाता है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये हो गया नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां नंबर। तरंग वेग आवर्तकाल टी तथा तरंग दैर्घ्य लैम्डा, ये लैम्डा है, एल जहां भी लिखा दोस्तों इसको लैम्डा समझना, ठीक है। लैम्डा के बीच संबंध क्या है, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, तरंग दैर्घ्य आवर्तकाल और तरंग दैर्घ्य के बीच में क्या क्या संबंध होता है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं। देखिए v बराबर होता है न्यू लैम्डा, क्या होता है? V बराबर न्यू लैम्डा होता है। अब ये v बराबर न्यू लैम्डा, न्यू को लिखते हैं हम दोस्तों वन अपान टी, क्या लिखते हैं? वन अपान टी लिख सकते हैं। मैंने बताया था आवर्ती और आवर्तकाल का गुणनफल कितना होता है? एक होता है। तो म्यू इंटू our T बराबर एक, तो म्यू की जगह हम वन अपान टी भी लिख सकते हैं, ठीक है। और ये लैम्डा हो गया, तो ये हो गई आपकी क्या, ये हो गया आपका वेग, ठीक है, लैम्डा हो गया और ये हो गया टी, ठीक है। तो v बराबर लैम्डा अपान टी, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, v बराबर लैम्डा अपान टी। जहाँ भी जो है दोस्तों, मतलब जो न्यू दोस्तों उसको क्या कहते हैं हम, यहाँ न्यू को क्या कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं, टी आवर्तकाल होता है, लैम्डा तरंगदैर्घ्य होता है। सीधा सीधा सौ बातों की एक बात याद रखना कि वेग बराबर क्या होगा, लैम्डा मतलब तरंग दैर्घ्य बटे आवर्तकाल। ये तरंग दैर्घ्य सब जगह गलत लिखा है, ठीक। तरंग दैर्घ्य अक्षर में लिखते हैं ऐसे, कैसे लिखते हैं, तरंग दैर्घ्य को लिखते हैं ऐसे, ठीक है। तो याद रखना तरंग दैर्घ्य बटे आवर्तकाल होता है वेग बराबर सीधी सौ की एक बात, ठीक। इससे आप फार्मूला निकाल लेना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों, ध्वनि का वेग सबसे ज्यादा किसमें होगा या अधिकतम होगा, ठीक। तो याद रखना दोस्तों, ध्वनि का वेग सबसे ज्यादा होता है ठोस में, किसमें होता है, ठोस में, फिर द्रव में, फिर उसके बाद गैस में और निर्वात में जीरो। समझ गए। तो यहाँ देखिए ठोस, वायु, लोहा, ऑप्शन क्या दिया है, वायु, लोहा, हाइड्रोजन, जल। जल द्रव है तो इसमें तो नहीं हो सकता, ठीक, वायु भी गैस है इसमें भी नहीं हो सकता, हाइड्रोजन में भी नहीं हो सकता, तो लोहा ठोस होती है, ठोस चीज कौन सी है, लोहा, तो लोहा में सबसे ज्यादा वेग होगा, सिंपल बात है, ठीक। चलिए अब श्रव्य तरंगें सुनी जा सकती है, मैंने बताया था ना अभी गैंडा द्वारा सुनी जा सकती है, और इसकी जो आवृत्ति होती है कितनी होती है, जीरो से लेकर बीस हर्ट्ज, ठीक है। और जो श्रव्य मनुष्य वाली बीस से लेके बीस हजार, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि मनुष्य किस परास की ध्वनि को सुन सकता है, तो बीस से लेके बीस हजार हर्ट्ज तक की, ठीक है। और पराश्रव्य मतलब बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर, जिन्हें हम पराश्रव्य अल्ट्रासोनिक वेव्स कहते हैं, कुत्ता ची कुत्ता, चमगादड़ और बिल्ली इस टाइप के जानवर उसको सुन सकते हैं, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रतिध्वनि का कारण है सिंपल दोस्तों पर, परिवर्तन। क्या होगा, प्रतिध्वनि मतलब टकरा के कोई आवाज आएगी तो उसको ध्वनि का परिवर्तन ही कहेंगे ना, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ध्वनि जो होती है ना दोस्तों, ये ठोस द्रव की सतह से परिवर्तित होती है। किससे परिवर्तित होती है, ठोस और द्रव, ठीक है, सॉलिड एंड लिक्विड दोनों की सतह से परिवर्तित होती है और इसमें भी वही परिवर्तन के नियम, ठीक है, उसमें भी वही परिवर्तन के नियम फॉलो होते हैं जो किसमें होते हैं, प्रकाश में होते हैं। समझ गए सौ बातों की एक बात। उदाहरण के लिए मान के चलो दोस्तों कोई इमारत है या कोई पहाड़ है, तो आप इधर चिल्लाते हो कभी, ठीक है, तो आपको कुछ देर के बाद देखना उसकी आवाज़ गूंजती हुई रिटर्न सुनाई देती है, जिसने आपने बोला हा करके, तो उधर से देखना फिर हा करके आता है धीरे धीरे, तो यही तो प्रतिध्वनि है एक्चुअल में, ठीक है। और इसके बीच में दोस्तों जो समय अंतराल होता है वो होता है 0.1 सेकंड का। कितने होता है, 0.1 सेकंड का। मतलब दोस्तों यदि आपको प्रतिध्वनि स्पष्ट सुनना है तो आपकी जो मूल ध्वनि है और परिवर्तित ध्वनि है दोस्तों उसके बीच का समय कितना होना चाहिए, 0.1 सेकंड होना चाहिए। क्वेश्चन आता है ये भी। स्पष्ट प्रतिध्वनि को सुनने के लिए यह आवश्यक है कि उनके बीच न्यूनतम समय अंतराल कितना हो, तो 0.1 सेकंड है। ऑप्शन नंबर ए सही, 0.1 सेकंड आपका न्यूनतम समय अंतराल होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 15 है, प्रतिध्वनि सुनने के लिए ध्वनि स्रोत एवं श्रोता के बीच न्यूनतम दूरी। अभी समय अंतराल देख लिए, अब न्यूनतम दूरी दोस्तों 17.2 मीटर, सब रट लेना, 17.2 मीटर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि तरंग की आवृत्ति, यहाँ कुछ लिखना भूल गए दोस्तों, ध्वनि तरंग की आवृत्ति हर्ट्ज है तो आवर्तकाल होगा। मान के चलिए हम ले लेते हैं दोस्तों, मान के चलिए यहाँ 200 हो सकता है, ठीक है, 200, ठीक है। ध्वनि तरंग की, अब मैं क्वेश्चन को टाइप करता हूँ तो मुझे थोड़ा पता रहता है दोस्तों कि क्या होगा, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं है कि मैं किसी का कॉपी पेस्ट करके लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ध्वनि तरंग की आवृत्ति 200 हर्ट्ज है तो उसका आवर्तकाल कितना होगा, तो मैंने बताया था आवृत्ति और आवर्तकाल में क्या संबंध होता है, एन इंटू टी बराबर वन। तो अपन को निकालना क्या है, टी निकालना है, टी बराबर हो जाएगा वन अपन एन, ये आ गया, टी बराबर वन अपन एन आ गया, मतलब आवर्तकाल बराबर एक बटे आवृत्ति। तो टी निकालना भाई, तो एक बटे आवृत्ति कितनी दी हुई है, 200 दी हुई है, तो 200 लिख दो भाई, 200 लिख दो, ऑप्शन आंसर सॉल्व कर दो इसको, ठीक है। अब मैं एक बटे दो सौ करके आपको नहीं बताऊंगा भाई, ठीक है, एक बटे दो सौ करके मैं नहीं बताऊंगा कि एक बटे दो सौ बराबर कितना आएगा, आप यहाँ इसमें से करके देखना, ठीक है, तो इसका आंसर आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक तरंग की आवृत्ति 100 हर्ट्ज है तो उसका आवर्तकाल का मान क्या होगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों एन कितना दिया हुआ है, आवृत्ति दी हुई है यहाँ पर 100, ठीक है, टी बराबर क्या होता है वन अपन एन, ठीक है, तो वन बटे एन बाई एक बटे सौ। अब एक बटे सौ करके मैं नहीं बताऊंगा, एक बटे सौ करके देखना और यहाँ पर आप आंसर लगाना, ठीक। ये छोटी छोटी चीजें तो आपको खुद करना पड़ेगा दोस्तों, अगर मैं हर चीज बताऊंगा तो फिर आप कैलकुलेशन नहीं करोगे, ठीक है, और वहाँ एग्जाम हॉल में कैलकुलेशन नहीं बनते फिर भाई आपसे, ठीक। चलिए अप्रिय ध्वनि को क्या कहते हैं, सीधी सौ के बाद शोर, ठीक है, शोर कोई करता है ना, साउंड चिल्लाता है तो हम क्या कहते हैं, शोर कर रहा है। अप्रिय ध्वनि, कानों को जो बुरी लगे वो अप्रिय ध्वनि होती है, ठीक है। चलिए तरंग का कौन सा गुण तारत्व को निर्धारित करता है, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही इंपॉर्टेंट, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों कि छपने वाला सवाल है ये, ठीक है। कितना कैसा सवाल है, छपने वाला सवाल। तरंग का कौन सा गुण तारत्व को निर्धारित करता है, ठीक है, कौन सा गुण तारत्व को निर्धारित करता है, तो याद रखना दोस्तों तारत्व को निर्धारित करती है आवृत्ति। क्या निर्धारित करती है, आवृत्ति निर्धारित करती है।
अब चलिए एक क्वेश्चन और है दोस्तों, मैं अभी उसके साथ इसको समझा दूंगा। तरंग का कौन सा गुण प्रबलता को निर्धारित करता है? तो ये दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आयाम। अब थोड़ी कहानी सुन लीजिए आवृत्ति और आयाम की, ठीक है। देखिए दोस्तों आयाम क्या होता है, सिंपल पहले मैं आपको मैं समझाता हूँ। ये होता है आयाम क्या, एम्पलीट्यूड कहते हैं इसको, एम्पलीट्यूड कहते हैं अंग्रेजी में, ए से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ दोस्तों ये ऊपर जाना और नीचे आना, इसको ये ये जो डिस्टेंस है ना, इसको ही क्या कहते हैं, आपका आयाम कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब एक चीज याद रखना दोस्तों, मैंने अभी बताया अप्रिय ध्वनि मतलब चिल्लाने वाली ध्वनि को शोर कहते हैं, ठीक है। एकल आवृत्ति की ध्वनि जो होती है दोस्तों इसको टोन कहते हैं, ठीक है। यदि याद रखना दोस्तों किसी भी ध्वनि का आयाम कम होगा, ठीक है, आयाम कम होगा, ठीक है, और ये आयाम कम है थोड़ा, और यहाँ बनाते हैं ऐसा ऊंचा, तो इसका आयाम ज़्यादा हो रहा है, इसका कम है। जिसका भी आयाम कम होगा वो ध्वनि मृदु ध्वनि होगी, सुनने में बड़ी अच्छी लगेगी, संगीत टाइप, ठीक है। और जो भी जिसका भी दोस्तों आयाम बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है, वो कोई कहते हैं चिल्ला रहा है, ठीक है, तो वो होगी दोस्तों आपका, उसका आयाम होगा बहुत ज़्यादा, मतलब ध्वनि का जो प्रबलता है दोस्तों वो आयाम पर निर्भर करती है, ठीक है। अच्छा एक चीज याद रखना, ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कह रहा था कौन सा गुण तारत्व को निर्धारित करता है, तो याद रखना दोस्तों तारत्व को निर्धारित करती है आवृत्ति, ठीक है, फ्रिक्वेंसी, मोटी आवाज, पतली आवाज, ये सब चीजें दोस्तों किससे निर्धारित होती हैं, आवृत्ति से निर्धारित होती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ, ठीक है, बीस क्वेश्चन मैंने लगाया ध्वनि के, ठीक, आपको समझाया, आशा करता हूँ अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। और दोस्तों यदि नहीं समझ में आए होंगे तो आप मेरे साथ बने रहो, ठीक है। इसके बाद मैं एनसीईआरटी पढ़ाऊंगा और बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा। ऐसा मत सोचना कि ये एनसीईआरटी नहीं है, ये एनसीईआरटी का पूरा सार है, ठीक। जितनी एनसीईआरटी आप पढ़ोगे दोस्तों आपको ये समझ में नहीं आएगा कि क्वेश्चन कहाँ से आते हैं। तो मैंने पूरी एनसीईआरटी से क्वेश्चन बनाया हूँ और जितने भी कॉन्सेप्ट है सबको आपको समझाया हूँ, ठीक है। एक बार और अपन इसका रिवीजन करेंगे, पहले एक एक टॉपिक पढ़ते चलते हैं, ठीक है। आप नोट्स बनाते चलो, ठीक है, और जैसे मैं बोलता हूँ दोस्तों उस लाइन को ऊपर लिखते चलो, ठीक है। और हम क्या करेंगे, बीस बीस क्वेश्चन के पचास वीडियो लाऊंगा मैं आपके लिए, Mp forestguard के एग्जाम तक पचास वीडियो लाऊंगा, ठीक है। पचास गुणित बीस एक हज़ार प्रश्न हो जाएंगे। कितने प्रश्न हो जाएंगे, एक हज़ार प्रश्न हो जाएंगे। और एक हज़ार प्रश्न आपने मेरे साथ कर लिए तो फिर सोच लो दोस्तों आपको हर क्वेश्चन आपको इसी वीडियो से देखेगा। और एग्जाम होने के बाद मैं अपने वीडियो का दोस्तों, अब यहाँ जैसे मान चलो आज जो क्लास हुई है ना पहली, तो ये पहली क्लास का एक नंबर है, ठीक। ऐसे ही मैं हर क्लास का नंबर दूंगा और एक से लेकर पचास क्लास तक के वीडियो बनाऊंगा, और जब पेपर होगा उसके बाद स्क्रीनशॉट लेके दिखाऊंगा कि ये क्वेश्चन कौन सी क्लास से आया है, ठीक। तो चलिए दोस्तों, thank you, जय हिंद, जय भारत।